अस्सलाम वालेकुम, आप सभी को Ramzan बहुत बहुत मुबारक हो। आज एक छोटा सा व्लॉग हम अपना फर्स्ट रोज़े का शेयर करेंगे, उम्मीद है कि पसंद आएगा। ये चांद रात का क्लिप है, तो रात में किचन को बिल्कुल साफ़ करके आप सोएं, सुबह में बहुत ही अच्छा लगता है उसमें काम करने में। तो मेरा किचन साफ़ हो चुका है और ये हमने मेथी डाली है पानी में, जो कि हम मॉर्निंग में सबसे पहले ये लेते हैं निहार मुँह। तो अभी चार बज रहा है, सहरी का टाइम है, तो हमने थोड़ा सा पानी गर्म किया है और अपना मेथी खा लेंगे हम। सुबह में गुनगुने पानी से ही शुरुआत करनी चाहिए। अब बनाते हैं हम चाय। तो चाय तो बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो सर में दर्द हो जाता है। तो एक कप ही चाय पीते हैं हम सुबह में। कप मेरा बहुत बड़ा है, हाफ पानी और हाफ दूध हमने डाला है, इसमें पत्ती डाला है, शुगर नहीं डालते हैं हम। थोड़ा अदरक डाला हमने फ्लेवर के लिए और मेरी चाय तैयार है। इसको हम ढाल लेते हैं कप में और एक रस्क लेंगे हम। बस यही है मेरी सेहरी। एक गिलास पानी, ये हमारी सेहरी हो गई। अब आपसे दिन में मिलते हैं हम। अभी ये टाइम रोज़ा पहले रोज़े के दिन का है, एक बज रहा है, तो हम एक डिटॉक्स वाटर बना रहे हैं। इस बार शरबत और जूस ये सब हम नहीं पिएंगे, उससे बहुत ज़्यादा मतलब वेट बढ़ने का चांस रहता है। तो इसमें हमने डाला है ऑरेंज और नींबू के स्लाइसेस और अदरक के स्लाइस, और इसमें हम पानी भर देंगे। एक लीटर का है ये जग हमारा। और इसको अब हम फ्रिज में रख देते हैं। पाँच छः घंटे में बहुत अच्छे से ये इन्फ्यूज़ हो जाएगा। शरबत की कमी महसूस नहीं होगी इसको ठंडा पीने से, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। और बीच में कोई काम नहीं रहता है दिन में, तो हमने सोचा कि अदरक को पीस लें, तो इसको काटा है हमने, हाफ़ के जी है ये अदरक, इसको हमने पीस लिया है। पानी नहीं डाला है, कोशिश कीजिए कि पानी ना डालें, पिस जाता है और वो बहुत ही अच्छा ज़्यादा दिन चलता है। तो जितना डालना है उस हिसाब से हम चम्मच से इसको प्लेट में फैला लेंगे और इसको फ्रीज़ कर लेंगे। दो घंटे के बाद देखिए इस तरह से एकदम जम चुका है। इसको हम ज़िप लॉक बैग में डालेंगे और रख लेंगे। तो ये काफ़ी काम आता है Ramzan में। कीमे का समोसा बनाएंगे, तो उसके लिए हम पहले कीमा उबाल लेते हैं। अभी चार बज रहा है शाम का, तो दो सौ ग्राम कीमा है। इसमें हमने अदरक डाला है हाफ़ टी स्पून, और नमक है, हल्दी है और मिर्च है। पानी डालेंगे वन फोर्थ कप और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। खड़ा गरम मसाला भी डाला है हमने, लौंग है, इलायची है और दालचीनी है और तेज़पत्ता है। इसको उबाल आने देते हैं और चलाते रहते हैं कि ये बाइंड एक जगह ना हो जाए।
कीमा जो है एक जगह बंध जाता है, तो उसको चलाते चलाते ही तोड़ना है। उसके बाद उसको हम बीस से पच्चीस मिनट तक पका लेंगे। ये मेरा उबल गया है, उसको हमने सुखा लिया है। ये कुछ चीज़ें काट लेंगे हम। धनिया है, पुदीना है, दो मीडियम साइज़ की प्याज है, दो हरी मिर्च है और अदरक का एक पीस है, जिसको हम सबको बारीक काट लेते हैं और अपने कीमे को जो है वो भून लेते हैं। तो ऑयल गरम करेंगे वन टेबल स्पून, उसमें डालेंगे हम अपना प्याज और अदरक और हरी मिर्च थोड़ा सा भून करके उसमें हम अपना कीमा डाल देंगे, उसको अच्छे से भून लेंगे। फिर डालेंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और अपना धनिया और पुदीना डालेंगे और गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। इसको ठंडा होने देते हैं और तब तक आटा गूँध लेते हैं हम। तो हमने मैदा लिया है एक कप और उसमें दो टेबल स्पून हमने ऑयल डाला है और नमक डाला है। अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी के साथ हम टाइट आटा गूंदेंगे, नरम नहीं करना है हमें और गूंदना भी नहीं है ज़्यादा। इसको बस एक जगह बाइंड हो जाएगा, उसको रख देंगे हम बीस पच्चीस मिनट के लिए और इसको फिर थोड़ा सा नरम कर लेंगे। अब इसके हम समोसे बना लेते हैं। तो आप छोटा बड़ा जिस साइज़ का बनाना चाहें आप लोई लीजिए, इसको लंबा बेल लीजिए और इसको हाफ काट लीजिए और इसके बाद इसको हम फिल कर लेंगे। चारों तरफ पानी लगाएंगे कि सील हो जाए अच्छे से, फटे नहीं फ्राई करने में, तो पानी लगा लेते हैं चारों तरफ। उसके बाद हम इसमें भर लेते हैं कीमा और इसको बंद कर लेंगे और ऑयल रख देते हैं हम गर्म होने के लिए। तो ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं चाहिए हमें। देखिए समोसा डालने पे ऊपर नहीं आना चाहिए, गर्म होना चाहिए लेकिन बहुत कम, और स्लो फ्लेम पे ही इसको हम फ्राई करेंगे। दो मिनट के बाद ही उसको टच करिए, पलटिए और उसको उल्टा पुल्टा करके हम गोल्डन उसको ये कर लेंगे। फ्लेम तेज़ नहीं करना है, तभी बहुत अच्छा समोसा बनेगा। तो ये समोसा हमारा बनके तैयार हो गया इफ्तार के लिए। और प्याज का पकौड़ा हमने बनाया था, तो ये बना लेंगे और उसके बाद सर्व करके आपको हम दिखाते हैं। ये हमारी प्लेट है, खजूर है, समोसा है और फ्रूट्स है, प्याज का पकौड़ा है, ये हमारा डिटॉक्स वाटर है। तो चलिए अब डिनर में मिलेंगे आपसे। तो ये रात के खाने के लिए हमने रोटी बनाई है और चिकन तंदूरी बनाया है। अभी साढ़े नौ हो रहा है, नाइन थर्टी। चिकन तंदूरी है और एक रोटी है। ये हमारा डिनर है। आपको ये व्लॉग पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।